हे गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारा आपके चैनल पे एटमिक्स में। तो गाइस, अगर आपके पास Siberian husky है तो आपको ये वीडियो काफ़ी देखनी ज़रूरी है, क्योंकि मैं आपको इसमें कुछ ten problem of Siberian husky के बारे में बताने वाला हूँ। तो एक के एक जो प्रॉब्लम है आपको बैक टू बैक बताऊँगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना। जो हमारी सबसे पहली प्रॉब्लम आती है वो फर्स्ट टाइम ऑनर। तो ये देखो, ये जो डॉग ब्रीड है वो फर्स्ट टाइम ओनर के लिए काफ़ी डिफ़िकल्टी हो सकती है, क्योंकि उनको मालूम नहीं होता है कि किस तरह से इनको देखभाल करना है, क्या उनकी केयर करनी पड़ती है। कोई कोई लोग जो है गलत ट्रीट करने के कारण ये डॉग ब्रीड एग्रेसिव हो सकती है, या फिर इनडिसिप्लिन में रह सकती है, या फिर और भी कुछ ऐसी दिक्कतें प्रॉब्लम आ सकती है। जो सेकंड प्रॉब्लम आती है वो है एग्रेसिव। ये डॉग ब्रीड इतना एग्रेसिव तो नहीं है, बट आप देखोगे कि अगर आप इसको गलत ट्रीट करते हो, अच्छे से केयर नहीं करते, ध्यान नहीं देते, जो ट्रेनिंग होती है टाइम टू टाइम वो नहीं देते, और जिस तरह से सोशलाइज करना चाहिए डॉग को उस तरह से नहीं रखते, तो ये डॉग ब्रीड एग्रेसिव भी हो सकती है। जो थर्ड प्रॉब्लम आती है वो हेल्थ इशू। अगर हेल्थ इशू में कैसा होता है कि जैसे नॉर्मल अगर इन डॉग ब्रीड को ठंडी में रहने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो जैसे कि अगर आप गर्मी में इनको ज़्यादा रखते हो या फिर रूटीन चेंज हो जाता है या फिर वेदर चेंज हो जाता है, तो इन डॉग ब्रीड को हेल्थ इशू में भी प्रॉब्लम आ सकती है, जिसके साथ हिप डिस्प्लेसिया, जो बोन कैंसर होता है, उसके साथ जैसे कि लूज मोशन वगैरह, ऐसे सारे हेल्थ इशू भी इन डॉग में देखा जाता है। जो हमारी चौथी प्रॉब्लम आती है वो है कि अलोन, मतलब अकेला रहना। इन डॉग ब्रीड को अकेला रहना बिल्कुल ही नहीं पसंद होता है। ये डॉग ब्रीड ज़्यादा करके जो दो चार डॉग ब्रीड हो तो उनके साथ रहते हैं, झुंड में रहते हैं, और कोई कोई जो अकेला डॉग ब्रीड होता है घर पे अगर रहते हैं, अकेला आप इसे छोड़ के जाते हो तो ये डॉग ब्रीड वॉल करता है, वो ज़ोर ज़ोर से बार करने लगेगा, भौंकने लगेगा, और इसको अकेला रहना बिल्कुल ही पसंद नहीं है। जो गाइस एक पांचवी प्रॉब्लम आप बोल सकते हो वो है कि प्राइस की, कि इनका जो प्राइस होता है काफ़ी हाई होता है। इनका प्राइस जो स्टार्टिंग चालू होता है बीस हज़ार से लेकर चालीस पचास हज़ार तक भी इनका जो प्राइस चला जाता है। और उस मामले में जो मिडिल क्लास फैमिली होती है या फिर जो लो बजट होता है उनके लिए ये प्रॉब्लम हो सकती है। जिनके पास पैसे है उनके लिए तो कोई दिक्कत या प्रॉब्लम की बात नहीं है। जो नेक्स्ट प्रॉब्लम आती है वो है नुकसान। ये डॉग ब्रीड नुकसान करते कभी कभार घर में कोई चीज़ें ऐसे है जो उनको फाड़ देना या सोफे फाड़ देना या फिर किसी को बाइट करना या फिर कुछ ना कुछ चीज़ें तोड़ना, तो आपकी जो भी एक्सपेंसिव चीज़ें होती है, जो ऐसी चीज़ें होती है जो डॉक्यूमेंट वगैरह, वो आप अलग से या फिर ऊपर के साइड में रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर नीचे हो गए तो मस्ती मस्ती में उनको फाड़ या फेंक भी सकते हैं। जो नेक्स्ट प्रॉब्लम आती है वो है कि अपार्टमेंट में इन डॉग ब्रीड का आप देखोगे तो साइज़ ये मीडियम टू लार्ज साइज़ के डॉग ब्रीड होते हैं। तो अगर आप अपार्टमेंट में इनमें रखते हो तो थोड़ी बहुत दिक्कत या प्रॉब्लम आ सकती है, इसलिए आपको इनको डेली वॉक पे ज़रूर से ले जाना पड़ेगा। तीस मिनट के को इनको वॉक ज़रूर से ले जाना है या फिर ऐसे खुले मैदान में इनको आपको छोड़ देना है। और जो वन बी एच के हो तो उनके लिए तो ये डॉग ब्रीड नहीं है, एटलीस्ट आपको टू बी एच के आपका घर पर होना ज़रूरी है। जो नेक्स्ट प्रॉब्लम आती है वो है कि हॉट वेदर। आपको पता है कि इन डॉग ब्रीड को जैसे ठंड के वाले एरिया में, ठंड जैसी जगह पे रहना काफ़ी अच्छा लगता है, और ये डॉग ब्रीड बनी उसी चीज़ों के लिए, जैसे कि पहाड़ियों में रहना या फिर बर्फ़ वाले एरिया में रहना, तो वहाँ पे ये डॉग ब्रीड आसानी से रह सकती है। बट इंडियन वेदर में इनको थोड़ी बहुत दिक्कत या प्रॉब्लम आती है, तो इनका आपके घर में जैसे गर्मी के टाइम पे एसी होना ज़रूरी है या फिर कूलर होगा तो ज़रूरी है। तो अगर आपको एक डेडिकेट वीडियो चाहिए कि आप कैसे केयर कर सकते हैं, कैसे इनको रख सकते हैं इंडियन वेदर के हिसाब से, तो उसके ऊपर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं आपके लिए वो वीडियो बना दूंगा।
जो नाइन्थ प्रॉब्लम आती है वो है कि इनकी बालों और शेडिंग की प्रॉब्लम। आपको पता है कि Siberian husky के जो बाल होते हैं काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और अच्छे होते हैं, तो उसके हिसाब से उनका शेडिंग भी होता है। बाल यहाँ वहाँ आपको घर में देखने को मिलेंगे और जो बाल उसके जब गिरते हैं या फिर टूटते हैं तब आपको देखोगे कि बहुत सारी प्रॉब्लम आ सकती है शेडिंग के टाइम पे, या फिर सीज़न चेंज हो जाता है उस टाइम पे। तो ऐसे में आप जो उसको ब्रशिंग आपको ज़रूर से करानी पड़ेगी और उनको पंद्रह दिन में या सात दिन में ज़रूर से उसको नहलाना पड़ेगा ताकि उनकी बाल अच्छे से रहे और उनकी केयर आपको थोड़ी बहुत करनी पड़ सकती है बालों के ऊपर। तो नेक्स्ट और लास्ट जो हमारी प्रॉब्लम है वो है कि गार्ड डॉग। ये अगर आपको एक अच्छा गार्ड डॉग चाहिए, आपको ऐसा चाहिए कि आपको घर की रखवाली कर सके या फिर आप बोल सकते हैं वॉच डॉग की तरह, तो Siberian husky ऐसा नहीं है। ये काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली डॉग ब्रीड भी बन जाते हैं। अगर आप इनको अच्छे से सोशलाइज करोगे, ट्रेनिंग दोगे तो आप देखोगे कि ये डॉग ब्रीड कभी ज़्यादा इतना जो गार्ड पर्पज़ के लिए अगर आप लाते हो तो वो अच्छे से नहीं करेंगे। ये फ्रेंडली, सोशलाइज और आपके घर पर अच्छे से एक अच्छे फ्रेंडली डॉग की तरह रह सकते हैं। और गाइस एक एक्स्ट्रा प्रॉब्लम आपको बताता हूँ वो है कि इनका डाइट। डाइट आपको अच्छे से इनको मेंटेन रखना पड़ेगा। अगर आप एक ही डाइट पे इनको फॉलो करोगे तो वो प्रॉब्लम आ सकती है, दिक्कत भी आ सकती है उनके लिए। जैसे वेदर चेंज हो चेंज हो जाता है उस हिसाब से आपको करना पड़ेगा डाइट में प्लान। और कभी कभार उसका अगर भूख नहीं लग रही हो तब आपको करना पड़ेगा, कभी उसका वेट अच्छे से नहीं बढ़ रहा है तब आपको करना पड़ेगा। डाइट में आपको हर बार चेंजेस करना पड़ सकता है, कभी कभार महंगा फूड, कभी कभार सस्ता फूड, इस तरह से आपको अच्छे से डाइट उनको बनाना पड़ेगा। और ज़्यादा करके आप घर का खाना इसको दोगे, उसके साथ साथ डॉग फूड और थोड़ा बहुत एक्सपेंसिव वाला बाहर का फूड उसको देना पड़ सकता है, तो वो आपको ध्यान रखना है। सो गाइस ये था Siberian husky के ऊपर। इसके अलावा हमने और भी बाकी वीडियो बना के रखे हैं, जैसे आई बटन में आपको मिल जाएंगे, एंड स्क्रीन में मिल जाएंगे। बहुत सारे Siberian husky के ऊपर वीडियो बनाए, वो ज़रूर से देखना, आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन जरूर से ऑन कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर से करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.